हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, फ्रेंड्स रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और Ramzan special में आज मैं शेयर करूँगी Chicken egg bread kabab। यहाँ पर हम बनाएंगे ब्रेड, अंडा और चिकन से कबाब। 300 ग्राम बोनलेस चिकन लेकर इसे हमने अच्छे से धोकर साफ़ किए हैं और इसे मिक्सी के जार में कीमा बना लिए हैं। स्प्रिंग अनियन को बारीक चॉप किए हैं, हरी धनिया पत्ती भी बारीक चॉप किए हैं और पुदीने की पत्तियों को भी बारीक चॉप किए हैं। स्प्रिंग अनियन का वाइट वाला हिस्सा लिए हैं हमने तीन और उसे भी हमने एकदम फाइन चॉप किए हैं, एकदम बारीक चॉप करिएगा। और यहाँ लिए हैं हमने दरदरी कुटी हुई हरी मिर्ची ली है वन टेबल स्पून फुल भरकर, ज़्यादा तीखा नहीं है फ्रेंड्स। अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून, एक अंडा ली हूँ और ब्रेड की स्लाइस आठ ली हूँ। 300 ग्राम चिकन के लिए आठ ब्रेड की स्लाइस लिए हैं, छोटी वाली ब्रेड की स्लाइस है। यहाँ पर एक कप दूध ली हूँ। दूध हमारे ब्रेड के ऊपर डिपेंड है, अगर ताज़े ब्रेड होंगे, सॉफ्ट होंगे ब्रेड तो दूध कम लगेगा, अगर हार्ड होंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है। गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून ली हूँ। यहाँ पर एवरेस्ट का चिकन मसाला हाफ टी स्पून ली हूँ मैं। अगर आपके पास एवरेस्ट का चिकन मसाला नहीं है तो स्किप कर दीजिए। Black pepper powder half teaspoon, chilli flakes one tablespoon, chaat masala ली हूँ वन टीस्पून और एक नींबू का जूस लिए हैं हमने, टू टेबल स्पून जितना नींबू का जूस है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। हमारा कीमा ले लिए हैं हमने, कीमे में डाल रहे हैं नींबू का जूस। खाने वाले चम्मच से दो चम्मच डालिएगा, ज़्यादा मत डालिए। हमने इसमें चाट मसाले का इस्तेमाल किए हैं। अगर आप कम तीखा खाते हैं तो थोड़ा सा तीखा कम कर दीजिएगा। और यहाँ डाल रहे हैं हम अदरक लहसुन का पेस्ट। अब डालेंगे हरी मिर्च दरदरी कुटी हुई, नमक डालेंगे हाफ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। एक चम्मच डालूंगी घी। आप अगर घी नहीं डालना चाहते तो बटर डाल सकते हैं, ऑयल डाल सकते हैं। इसे हम अच्छे से हाथों से मिला लेंगे। फ्रेंड्स अगर आप कम तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा मिर्ची को कम कर सकते हैं। फ्रेंड्स मेरी यहाँ मिर्ची कम तीखी है इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा ऐड की हूँ। हम ब्रेड को पहले तोड़ लेंगे। अगर इसकी हार्ड साइड ज़्यादा कड़क है चाहे डार्क है उसे हम निकाल लेंगे। ये वाली डार्क साइड मैं निकाल ली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे दूध। थोड़ा थोड़ा कर कर दूध डालिएगा, एक साथ दूध नहीं डालना है। पहले हाथों से मिला लीजिए। और मेरी ब्रेड की स्लाइस ज़्यादा हार्ड नहीं है, मेरे ब्रेड की स्लाइस में दूध थोड़ा कम ही लगेगा फ्रेंड्स। और थोड़ा सा दूध डाल दूंगी और मिला लूँगी हाथों से। जैसे हम आटा गूंदते हैं इसी तरीके से हम इसे गूंद लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम स्प्रिंग अनियन, वाइट वाला हिस्सा स्प्रिंग अनियन का, धनिया और पुदीना अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और देखेंगे इसमें अगर दूध की ज़रूरत है तो फिर थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, एक चम्मच जितना। अच्छे तरीके से मिला ली हूँ। अब डाल रही हूँ थोड़ा सा दूध।
अब दूध नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, हम इसमें अंडा भी डालने वाले हैं। अगर हम और दूध डालेंगे तो ज़्यादा पतला होगा और कबाब सही नहीं बनेंगे। एक कप दूध में से इतना दूध बच गया है। अगर आपका ब्रेड हार्ड होगा तो इतना दूध लगेगा आपको, लेकिन दूध थोड़ा थोड़ा कर कर ही ऐड करिएगा। अब डालेंगे मैरिनेट किया हुआ कीमा। कीमे को हमने 10 मिनट के लिए मैरिनेट किया है। अगर आपके पास वक्त है तो आधा घंटे के लिए मैरिनेट कर सकते हैं। इसमें अब हम डालेंगे अंडा। एक अंडे को हम तोड़कर डाल रहे हैं, अच्छे तरीके से मिला लेंगे और इसे हम फ्रिज में रखेंगे आधा घंटे के लिए ताकि हमारा कीमा और ब्रेड अच्छे से सेट हो जाए। और फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें सभी के घरों में होती हैं और इससे आप बहुत ही आसानी से कबाब बनाकर इस रमज़ान में ट्राई करिएगा। ये सारे मसाले बहुत ही सिंपल से हैं और सभी के घर में होते हैं फ्रेंड्स। हमें सिर्फ लाना है चिकन, अंडा और ब्रेड बाहर से। प्लेट कवर कर कर फ्रिज में रखी थी फ्रेंड्स। हाथ मेरा आटे का था इसीलिए मैं प्लेट को छुई नहीं थी, हाथ धोकर इस पर प्लेट ढकी हूँ। आधा घंटा हो चुका है, अब हम इसके बना लेंगे कबाब। आप देख सकते हैं ज़्यादा पतला नहीं है और ज़्यादा थिक भी नहीं है। हमने तेल गरम करने के लिए रखा है। हम इसके कबाब बनाएंगे, ना ज़्यादा मोटे बनाना है और ना ज़्यादा बड़े। मीडियम साइज़ के कबाब बनाऊंगी। साइड से गोल शेप दीजिएगा। इस तरीके से इसे हम बना लिए हैं। साइड से और थोड़ा सा शेप दे देती हूँ। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम डाल देंगे इसमें कबाब। फ्लेम को रखेंगे मीडियम हाई फ्लेम पे। कबाब ऊपर से तो पकेंगे फ्रेंड्स, लेकिन अंदर से कच्चे रहेंगे क्योंकि हमारा कच्चा कीमा है फ्रेंड्स। और अच्छी तरीके से इसे हम गोल शेप दे देकर डायरेक्टली फ्राई करना है, बनाकर टिक्कियाँ नहीं रखेंगे इसकी, क्योंकि इसका आटा थोड़ा सा पतला होता है और इसे हम कोट करने वाले नहीं हैं ब्रेड क्रम्स में, इसीलिए हम इसे डायरेक्ट फ्राई कर रहे हैं। मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करिए। पहले मैं दो कबाब डाली थी, वो दो कबाब अच्छे तरीके से ब्राउन हो गए हैं। अब ये दो कबाब पहले मैं निकाल लूँगी और ये तीन कबाब हैं, उसे हम थोड़ा फ्राई होने देंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए फ्रेंड्स, मुझे आपके ही सपोर्ट की ज़रूरत है। और ये हमारे कबाब फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेते हैं। और ये कबाब ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। अब हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। फ्रेंड्स, रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे लाइक बहुत कम आ रहे हैं फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। यहाँ पर लिए हैं हमने धनिया पुदीना और दही वाली चटनी, इसके साथ रखी हूँ प्याज और थोड़े से पुदीने के डंडियाँ। फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और रेसिपी देखकर लाइक ज़रूर करिएगा। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा।